केरी मिनाती क्या रोस्ट किये हो बें यूट्यूब वर्सिस टिक टॉक मैं कुछ साइरी पेस करना चाहूंगा आपके लिए तो केरी मिनाती बाई यूट्यूब वर्सिस टिक टॉक की जंग मैं केरी भाई ने बाजी मार ली और केरी भाई आपने तब बिना तेल की अमिर भै केरी ने तुम्हारे सवालों का जवाब दिया क्या और एक सवाल मेरा भी है कि आखिर तुमने छे साल मौसकों में किया क्या एक ओवर में सबसे ज्यादा छक्के मारने का रिकोर्ड यूवराज जिन के नाम है जह है खल केरी ने दस मिनट की वीडियो में न जाने कितने छक्कों को मार दिया है केरी वाई कि वीडियो देखने के बाद ना अब मेरा भी मन कर रहा है थे साल मौसकों में बिता के हो ज्यादा चबड चबड मक्यत मिटाई की दुकान पर ले जाओंगा दोसों में बिक जाएगा आई सो सेरियस दोस्तों मेरी माजी आपसे एक बहुती बड़ा स्वाल पूछने जा रही है पूछिए माजी 6 सार मौसकों में क्या किया कि टिक टॉक की आधी जनता वैसे केरी मिनाटी के रोश्ट के बाद मूँ छुपाए पिर रही थी और हमारी बेटी ने जाके यह कमेंट कर दिया अरे बस करो यार अब तो मान जाओ टिक टॉक वर्सेज यूटूब सुबे से टिक टॉक वीडियो देख रहा हूं स्वाइप कर रहा हूं ट्रोल आमेद केरी मिनाथी यार क्या मिल गया रहा है तुम सबको यार मगर गुपता मजा होता यारा अभी हर एक की जवान पर एक ही सवाल है चलो टिक टॉक बनाते हैं चलो टिक टॉक बनाते हैं चलो टिक टॉक वो क्या होता है चलो बाइक बड़ी आची टिक टॉक वीडियो बनाते हैं तो कैसे हैं आप लो बड़ी आ है बाई कैरी अपनी सुनाओ क्या आलचाल खुद का कंटेंट है बाई कि एता डर थोड़ी लागा है और कैरी बाई टिक टॉक टा गलत थोड़ी बताया है गबरान की कोई जुरूरत नहीं है लादले लादले yeah i saw that video that Carrie Minati posted recently and i must say that it teaches all of us one of the biggest life lessons of all time which is that there is a difference between having a fanbase and having a loyal fanbase you see having a fan base means you just have numbers on your profile but having a loyal fanbase means that there are people in this world who will come to support you no matter what happens and that comes with years and years and years of experience which obviously Kariminati has more all right guys don't just focus on creating a fan base but a loyal fan base and that will happen when you'll connect with them from here from your heart all right let's become successful you